हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Class 9 Physics का एक छोटा सा और इंटरेस्टिंग टॉपिक, और वो है Magnetism. तो Magnetism जो वर्ड आया है वो आया है वर्ड मैग्नेट से। तो मैग्नेट वर्ड आपने सुना होगा और इवन आपने मैग्नेट्स देखे भी होंगे, मैग्नेट्स को यूज भी किया होगा। तो मैग्नेट की एक डेफिनेट प्रॉपर्टी होती है जो कि आप जानते हो कि वो कुछ मटेरियल्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, कुछ सब्सटेंसेस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। जैसे आयरन हो गया तो नेल्स वगैरह को वो अपनी तरफ क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। तो ऐसे सब्सटेंसेस को हम क्या कहते हैं, मैग्नेट्स कहते हैं। और Magnetism उनकी इसी प्रॉपर्टी को कहते हैं। कौन सी प्रॉपर्टी को? कि जो दूसरे सब्सटेंसेस को अपनी ओर, अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की जो उनकी टेंडेंसी होती है, प्रॉपर्टी होती है, इसी प्रॉपर्टी को हम क्या कहते हैं, Magnetism कहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ मैग्नेट्स की। तो यहाँ पे आपके पास दो तरीके के मैग्नेट्स होते हैं, नेचुरल और आर्टिफिशियल मैग्नेट्स। तो नेचुरल मैग्नेट्स मतलब जो नेचुरली अकर करते हैं, नेचुरली जो होते हैं, एग्जिस्ट करते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, नेचुरल मैग्नेट्स। और artificial magnets, they are man made magnets. तो हम जिन मैग्नेट्स को बनाते हैं उनको हम क्या कहते हैं, आर्टिफिशियल मैग्नेट्स। तो जो नेचुरल मैग्नेट्स होते हैं उनका कोई डेफिनेट शेप नहीं होता है, कोई किसी भी शेप में वो आपको मिल सकते हैं। और जो आर्टिफिशियल शेप मैग्नेट्स जो होते हैं उनका एक डेफिनेट शेप होता है। जैसे आपने देखा होगा बार मैग्नेट, तो बार मैग्नेट का शेप एक बार की तरह होता है, जैसे एक बार होता है तो बार के शेप में होता है, तो इसलिए हम उसको बार मैग्नेट कहते हैं। एक हॉर्स शू मैग्नेट होता है, यू शेप का जो मैग्नेट होता है उसको हम हॉर्स शू मैग्नेट कहते हैं। तो इसको आप अपने तरीके से शेप कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारे पास दो तरीके के मैग्नेट्स हैं, नेचुरल और आर्टिफिशियल। तो I hope कि आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी। अब हम बात करते हैं इंड्यूस्ड Magnetism की। अब इंड्यूस्ड Magnetism का मतलब क्या होता है, तो उसके लिए हमको मैग्नेट के बारे में पहले अच्छे से समझना पड़ेगा कि मैग्नेट क्या होता है। किसी भी मैग्नेट में दो एंड्स होते हैं, एक को हम कहते हैं नॉर्थ पोल और दूसरे को हम कहते हैं साउथ पोल। तो हम एक बार मैग्नेट ले लेते हैं। तो एक एंड जो होता है उसका that is called north pole और दूसरा एंड जो होता है उसका वो होता है साउथ पोल। अब होता क्या है कि ये जो मैग्नेट होता है, इस मैग्नेट को आप किसी भी मैग्नेटिक सब्सटेंस के पास लेके जाते हो। मैग्नेटिक सब्सटेंसेस जनरली उनको हम बोलते हैं जो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो किसी भी मैग्नेट मैग्नेटिक सब्सटेंस, जैसे आयरन हो गया, तो अगर एक आयरन रॉड है आपके पास, मान लेते हैं आपके पास आयरन रॉड है या आयरन बार है, ये कोई मैग्नेट नहीं है। अब इसको आप इसके पास लेके जाते हो तो ये क्या करता है, आयरन बार को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना शुरू करता है। और क्योंकि ये आयरन बार को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना शुरू करता है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये आयरन बार भी क्या कर रहा है, एक मैग्नेट की तरह बिहेव कर रहा है। तो ध्यान रखिए, जब भी अट्रैक्शन होता है किसी भी मैग्नेट में दो चीजें डेफिनेट होती हैं, एक नॉर्थ पोल एंड दूसरी चीज साउथ पोल। जब भी एक मैग्नेट को आप किसी आयरन बार के पास लेके चलोगे तो यहाँ पे ध्यान रखिए, अगर आप साउथ पोल को नजदीक लेके जाओगे तो इस तरफ नॉर्थ पोल डेवलप हो जाएगा और opposite side south pole develop हो जाएगा। और अगर नॉर्थ पोल का नजदीक लेके जाओगे तो उस तरफ क्या हो जाएगा, साउथ पोल डेवलप हो जाएगा। तो ये भी एक टेम्परेरी मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है। तो जब आप मैग्नेट को क्या किया आपने आयरन के पास लेके आए तो इसमें भी क्या आ गई, मैग्नेट जैसी प्रॉपर्टीज आ गई। तो इसी को हम कहते हैं, इसी को हम कहते हैं इंड्यूस्ड Magnetism. इसी प्रॉपर्टी को हम कहते हैं इंड्यूस्ड Magnetism कि जब एक मैग्नेट को आप किसी ऐसे सब्सटेंस के पास लेके आ रहे हैं जो मैग्नेट्स की तरफ अट्रैक्ट होते हैं, उनमें खुद कोई मैग्नेटिक प्रॉपर्टी थी नहीं पहले से, पहले से वो किसी को अट्रैक्ट या रिपेल नहीं कर रहे, तो एक आयरन बार दूसरे आयरन बार को अट्रैक्ट या रिपेल नहीं करता है। लेकिन जब आप एक मैग्नेट को दूसरे सब्सटेंस के पास लेके जाते हो जो कि मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज पहले नहीं थी उसमें, अब उसमें मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज आ गई, तो इसी Magnetism को हम क्या कहते हैं, इंड्यूस्ड Magnetism कहते हैं। तो ध्यान रखिए ये अपोजिट चार्जेस। तो इसमें क्या होता है कि नॉर्थ और साउथ जो अपोजिट चार्जेस होते हैं या अपोजिट पोल्स होते हैं, यहाँ पे हम चार्जेस नहीं कहेंगे, तो यहाँ पे जो अपोजिट पोल्स होते हैं नॉर्थ पोल और साउथ पोल, वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, जबकि जो सेम पोल्स होते हैं वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे। मतलब नॉर्थ के सामने अगर नॉर्थ पोल आप लेके जाओगे तो वो रिपेल करेंगे, जबकि आप साउथ के सामने साउथ लेके जाओगे तो वो भी रिपेल करेंगे। लेकिन अगर नॉर्थ और साउथ को एक दूसरे के क्लोज लेके आते हो तो वो दोनों क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो हमारे पास एक मैग्नेट है, इसका नॉर्थ और साउथ है, वो दूसरे मैग्नेट के नॉर्थ और साउथ को इस तरीके से अट्रैक्ट करेगा। लेकिन अगर आप नॉर्थ पोल को इसके नॉर्थ पोल के पास लेके जाओगे तो वो रिपेल करेगा। तो इसीलिए आपने देखा होगा कि मैग्नेट्स किसी डेफिनेट एंगल पे क्या करते हैं, रिपेल करते हैं, क्योंकि वहां पे क्या होता है, उनका पोल क्या होता है, सेम होता है। लेकिन अगर आप किसी डेफिनेट दूसरे एंगल पे रखते हो तो वहां पे क्या करते हो, अट्रैक्ट करते हैं। वो इसलिए कि वो अपोजिट पोल्स होते हैं तब वो अट्रैक्ट करते हैं। अगर आप सेम पोल को आप क्लोज लेके आओगे तो वो हमेशा एक दूसरे को रिपेल करेंगे। तो ध्यान रखिए मैग्नेट्स में अट्रैक्शन और रिपल्शन दोनों की प्रॉपर्टी होती है, दोनों फोर्सेस लगते हैं, अट्रैक्शन का भी और रिपल्शन का भी। अट्रैक्शन कब होता है, जब अपोजिट पोल्स एक दूसरे के क्लोज आते हैं, और अगर आप सेम पोल्स को एक दूसरे के क्लोज लेके आओगे तो इसमें होता है रिपल्शन। तो आई होप कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। और इसी प्रॉपर्टी को हम कहते हैं Magnetic Induction. क्या कहते हैं हम इसको, Magnetic Induction, कि जब एक मैग्नेटिक सब्सटेंस को आप किसी ऐसे सब्सटेंस के पास लेके आ गए जैसे आयरन है जो कि मैग्नेट्स की तरफ अट्रैक्ट होते हैं, तो उनमें भी कुछ टाइम के लिए टेम्परेरीली उनमें क्या आ जाती है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज आ जाती हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, Magnetic Induction भी कहते हैं। मतलब मैग्नेट की हेल्प से, एक परमानेंट मैग्नेट की हेल्प से आपने किसी दूसरे सब्सटेंस में मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज डाल दी, तो इसको हम क्या कहेंगे, इंड्यूस्ड Magnetism या Magnetic Induction. इस फिनोमेनन को आप कहोगे Magnetic Induction. अब बात करते हैं Magnetic Field और Magnetic lines of force की। तो ध्यान दीजिए, मैंने अभी आपको बताया कि मैग्नेट्स जो होते हैं, तो आपने देखा होगा कि एक मैग्नेट है, इसको आप पास लेके जाओगे, चिपकाओगे नहीं भी, अगर क्लोज भी लेके जाओगे तो ऑटोमेटिकली क्या करने लगता है, कुछ डिस्टेंस से ही अट्रैक्ट करने लगता है। अब बहुत ज्यादा डिस्टेंस से तो अट्रैक्ट नहीं करता, लेकिन कुछ डिस्टेंस से अट्रैक्ट करने लगता है, मतलब उस पर फोर्स लगाने लगता है। तो यही फोर्स, यही मैग्नेटिक फोर्स जितने रीजन में लगता है उस पूरे रीजन को बोलते हैं उस पर्टिकुलर मैग्नेट का Magnetic Field. तो Magnetic Field क्या हो गया, magnetic field is the region around a magnet in which its force can be experienced. ये जो फोर्स लगाता है अट्रैक्शन और रिपल्शन का किसी दूसरे मैग्नेट पे या किसी और सब्सटेंस पे, इस फोर्स को जितने रीजन में एक्सपीरियंस किया जाता है, कहीं पे ज्यादा लगेगा ऑब्वियसली, अगर दूर होगा तो कम लगेगा, नजदीक होगा तो ज्यादा लगेगा, लेकिन थोड़ा सा भी फोर्स जहां पे ये एक्सपीरियंस हो रहा है, कौन सा फोर्स, जो ये मैग्नेट लगाता है दूसरे सब्सटेंस पे, उस पूरे रीजन को हम क्या कहते हैं, उस पूरे रीजन को कहते हैं Magnetic Field. तो अगर ये मैग्नेट है तो इसके अराउंड जो भी रीजन है जिसमें इसके द्वारा लगाया गया जो फोर्स है उसको आप एक्सपीरियंस कर सकते हो, उसको आप फील कर सकते हो, तो उस पूरे रीजन को क्या बोलेंगे, ये पूरा क्या हो गया उसका Magnetic Field. तो कुछ एक पर्टिकुलर रीजन होता है जहां तक Magnetic Field को आप एक्सपीरियंस कर सकते हो। अब बात आती है Magnetic lines of force, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो देखो Magnetic Field तो मैंने आपको बता दिया कि मतलब मैग्नेट के आसपास का जितना भी रीजन है जिसमें वो किसी दूसरे सब्सटेंस को अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी रखता है, मतलब अट्रैक्शन एक्सपीरियंस किया जा सकता है या रिपल्शन, अगर मैग्नेट होगा तो रिपल्शन अट्रैक्शन जो भी होगा उस फोर्स को एक्सपीरियंस किया जा सकता है। तो वो तो हो गया इसका क्या, Magnetic Field, पूरा का पूरा रीजन क्या हो गया, Magnetic Field. अब ये Magnetic lines of force क्या होती हैं, तो ध्यान दीजिए कि जो Magnetic lines of force होती हैं, these are the imaginary lines which show the direction of magnetic field at a particular point. ये कुछ इमेजिनरी लाइंस होती हैं, ध्यान रखिए Magnetic lines of force क्या हैं, ये इमेजिनरी लाइंस हैं। और ये जो इमेजिनरी लाइंस होती हैं ये क्या करती हैं, किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे Magnetic Field की डायरेक्शन के बारे में बताते हैं कि इस पॉइंट पे Magnetic Field की डायरेक्शन किधर को है। अब देखिए जो Magnetic Field की डायरेक्शन होती है वो होती है north to south. Magnetic field की डायरेक्शन जो away from the magnet, outside the magnet, तो वो कहां से कहां जाती है, नॉर्थ से साउथ की तरफ। तो ध्यान दीजिए Magnetic Field की जो डायरेक्शन होगी वो होगी north to south, magnetic field north to south move करेगा। और यहां पे भी नॉर्थ टू साउथ, इस तरीके से ये नॉर्थ टू साउथ जा रहा है magnetic field, north to south, तो ये हो गई Magnetic Field की डायरेक्शन। अब इनसाइड द मैग्नेट होता है, अगर मैग्नेट के अंदर की बात करें तो यही जो Magnetic Field लाइंस होती हैं ये साउथ टू नॉर्थ जाती हैं इनसाइड द मैग्नेट, मैग्नेट के अंदर। तो ये एक लूप जैसा बनाते हैं, एक क्लोज लूप बनाती हैं, ओपन लूप नहीं होता है, एक, एक क्लोज लूप होता है इस तरीके से। तो अंदर तो जो होता है, अंदर क्या होता है, साउथ टू नॉर्थ, लेकिन मैग्नेट के बाहर जो Magnetic Field लाइंस होती हैं वो कहां से कहां जाती हैं, नॉर्थ टू साउथ। और मैंने क्या कहा, ये जो Magnetic lines of force होती हैं ये क्या करते हैं, किसी भी पॉइंट में Magnetic Field की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं। और ये इमेजिनरी लाइंस होती हैं, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि इमेजिनरी लाइंस जो किसी भी पॉइंट पे, मतलब अगर आप इस पॉइंट पे हो तो इस पॉइंट पे अगर आपको Magnetic Field की डायरेक्शन जाननी है तो ध्यान रखना it is always tangential. Tangent अगर आप ड्रॉ करोगे, tangential to the direction of magnetic field lines, तो Magnetic Field लाइंस जो होगी उन पे आप एक उस पॉइंट पे आप Magnetic Field लाइन पे एक टेंजेंट ड्रॉ कर दीजिए तो आपको क्या मिल जाएगी, Magnetic Field की डायरेक्शन मिल जाएगी। तो इस पॉइंट पे Magnetic Field की डायरेक्शन इधर को होगी, इस पॉइंट पे Magnetic Field की डायरेक्शन इधर को होगी, इस पॉइंट पे Magnetic Field की डायरेक्शन इधर को होगी, इस पॉइंट पे Magnetic Field की डायरेक्शन इधर को होगी। तो इस तरीके से आपको हर पॉइंट पे Magnetic Field की डायरेक्शन मिल जाएगी। किसकी हेल्प से, Magnetic lines of force की हेल्प से। अब हम इस Magnetic Field और Magnetic lines of force की कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहली चीज मैंने आपको जैसे कि बताया कि जो Magnetic lines of force होते हैं they always from are from north to south. ये कहां से कहां को जाती हैं? नॉर्थ से साउथ को जाती हैं। तो जो डायरेक्शन होती है Magnetic lines of force की, it is from north to south. कहां से कहां? North to south, outside the magnet, inside तो साउथ टू नॉर्थ होगा। दूसरी चीज, the magnetic lines of force never intersect each other. ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, Magnetic lines of force कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती हैं। इससे पहले एक प्रॉपर्टी मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है कि जो Magnetic lines of force होती हैं they are imaginary lines which show the direction of magnetic field. जो क्या शो करती हैं? Magnetic Field की डायरेक्शन को शो करती हैं। तो ये क्या करती हैं? Magnetic Field की डायरेक्शन को शो करती हैं। और दूसरी चीज मैंने क्या बताया अभी आपको, they never intersect each other. अब हम कैसे सोचेंगे, क्योंकि ये तो रियल तो है ही नहीं, ये लाइंस क्या है? इमेजिनरी है, और इमेजिनरी है और फिर भी हमने ये कह दिया, हमने इनको देखा भी नहीं है क्योंकि इमेजिनरी लाइंस है, और फिर भी हम ये मानते हैं, ये समझते हैं कि ये जो लाइंस होती हैं ये कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करते हैं एक दूसरे को। तो इसको आप कैसे प्रूव कर सकते हो? इसको प्रूव करना बहुत सिंपल है। मैंने क्या बताया था अभी कि ये क्या करती है, Magnetic lines of force क्या करती हैं, Magnetic Field की डायरेक्शन को शो करते हैं। तो मान लेते हैं एक पॉइंट है, इस पॉइंट पे दो Magnetic Field लाइंस क्या करते हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं। तो अगर इस Magnetic Field लाइन की हम बात करें तो ये क्या कहता है, ये कह रहा है कि Magnetic Field की जो डायरेक्शन है इस पॉइंट पे वो इधर को है, और ये कहता है Magnetic Field की डायरेक्शन इधर को है। अब आप बताइए कि क्या एक ही पॉइंट पे Magnetic Field की दो दो डायरेक्शन हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं, एक पॉइंट पे Magnetic Field की एक ही डायरेक्शन हो सकती है। तो इसका मतलब वो तभी हो सकता है जब Magnetic Field लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट ना करें, क्योंकि अगर इंटरसेक्ट करेंगे तो जो दो इंटर दो लाइंस Magnetic Field लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे वो दोनों लाइंस क्या करेंगे, Magnetic Field की अलग अलग डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रही हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया कि वो दोनों लाइंस जो हैं वो एक ही पॉइंट पे Magnetic Field की अलग अलग डायरेक्शन को भी शो करेंगे। तो इस वजह से इसका मतलब क्या हुआ, ये तो पॉसिबल है नहीं। तो क्योंकि ऐसा पॉसिबल नहीं है, इसका मतलब इंटरसेक्शन भी Magnetic Field लाइंस का पॉसिबल नहीं है। तो Magnetic lines of force इनका इंटरसेक्शन पॉसिबल नहीं है। Then मैंने आपको ये बता दिया कि ये क्लोज कंटिन्यूअस लूप होते हैं। Then उसके अलावा एक और चीज, they are crowded near the poles and they are far away from each other as we move away from the poles. आप देख सकते हो पोल के पास जब आप जाते हो तो पोल्स के पास, चाहे आप नॉर्थ पोल की बात करो या चाहे आप साउथ पोल की बात करो, दोनों पोल्स के अगर आप पास जाओगे तो पोल के पास आप देख सकते हो कि ये बहुत ज्यादा क्राउडेड हैं, बहुत क्लोज हैं एक दूसरे के। तो क्राउडेड क्या होती है, बहुत ज्यादा होती हैं अगर हम पोल्स के पास जाते हैं। लेकिन यहीं अगर हम पोल से दूर जाते हैं तो पोल से दूर जाने पे ये Magnetic Field लाइंस जो होती हैं ये दूर होने लगती हैं एक दूसरे से। और ये ध्यान रखिए कि ये magnetic field line magnetic field की इंटेंसिटी को भी रिप्रेजेंट करते हैं कि कितना स्ट्रांग वहां पे मैग्नेट का इफेक्ट है। तो इसीलिए पोल्स के जो क्लोज होता है मैग्नेट्स का इफेक्ट बहुत ज्यादा होता है, जैसे जैसे आप दूर जाते हो मैग्नेट का इफेक्ट कम होता है। तो ये चीज ध्यान रखना कि इंटेंसिटी जो होती है पोल्स के पास बहुत ज्यादा होती है एंड पोल से दूर जाने पे ये इंटेंसिटी क्या होती जाती है, कम होती जाती है। और एक बात मैंने जो अभी बताई आपको कि जो डायरेक्शन होती है Magnetic Field की किसी भी पॉइंट वो कैसे चलती है, by drawing a tangent to the magnetic field line. Magnetic field line पे अगर आप उस पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो ये टेंजेंट क्या शो करेगा, Magnetic Field की डायरेक्शन को शो करेगा। तो अब आप सोचोगे टेंजेंट क्या होता है, तो टेंजेंट मैं आपको बता देता हूं कि आप कोई भी कर्व होता है, किसी भी कर्व पे अगर एक लाइन, कोई भी लाइन सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट को टच करके जाती है, तो देखिए एक लाइन तो आप ऐसे ड्रॉ कर सकते हो, तो ये तो दो पॉइंट्स को टच करते जाती है, तो इसको आप टेंजेंट नहीं कह सकते। टेंजेंट क्या होता है कि जो सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉइंट को टच करके जाती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, टेंजेंट कहते हैं। तो टेंजेंट किसी पॉइंट पे आप एक टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हो। तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी और आपको प्रॉपर्टीज समझ में आ गई होंगी Magnetic lines of force की। अब हम बात करते हैं Magnetic Field ऑफ अर्थ की, कि अर्थ का भी एक Magnetic Field होता है, मतलब अर्थ खुद एक मैग्नेट की तरह बिहेव करती है। तो यही हम इस टॉपिक में जानेंगे कि अर्थ में मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज कहां से आई, मतलब अर्थ क्यों एक मैग्नेट की तरह बिहेव करती है और कैसे हमको पता चला। तो ध्यान रखिए, अगर आपकी जो अर्थ है, अर्थ में आपको पता है दिस इज नॉर्थ, ये जो डायरेक्शन हो गई दिस इज साउथ, और ये ईस्ट वेस्ट का आपको ऑलरेडी पता है। तो ये आपके चार डायरेक्शंस हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। तो जनरली जो पोल्स होते हैं, साउथ पोल नॉर्थ पोल जो होते हैं, वो जब आप देखोगे तो ये एग्जैक्ट नहीं होता है, यहाँ पे एक एंगल होता है पर्टिकुलर। तो हमको ये कैसे पता चला कि अर्थ भी एक मैग्नेट की तरह बिहेव करती है? तो जब कभी भी आप किसी भी एक नॉर्मल मैग्नेट को, जैसे बार मैग्नेट हो गया, उसको अगर आप सस्पेंड करोगे, उसको आप फ्रीली एयर में ऐसे सस्पेंड करोगे, तो वो अपने आप नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अलाइन हो जाएगा। जियोग्राफिकल नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, अलाइन हो जाएगा। तो आप कैसे भी उसको सस्पेंड करो, आप उसको घुमा के ऐसे छोड़ दो, वो अपने आप क्या हो जाएगा, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, अलाइन हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि कोई चीज तो है जो उसको नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अलाइन कर दे। और आपको एक चीज पता है, आपको एक चीज पता है कि जो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन, क्योंकि हम नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ये जो मैग्नेट है वो अलाइन हो रहा है, आपको एक चीज पता है कि ऐसा तभी होता है जब एक मैग्नेट दूसरे मैग्नेट को अट्रैक्ट करता है, और जो दूसरा मैग्नेट होगा, जो अर्थ होगी, तो अर्थ का क्या होगा, उधर साउथ पोल होना चाहिए, और जो नॉर्थ पोल है वो साउथ पोल की तरफ होना चाहिए एक्चुअल मैग्नेट का। तो जो Magnetic Field होता है जो अर्थ का, ध्यान रखिए ये तो जियोग्राफिकल नॉर्थ हो गया जिधर हम नॉर्थ और साउथ बोलते हैं, लेकिन एक्चुअल में क्या है, एक्चुअल में क्या है, जो मैग्नेट है उसका ये साउथ पोल है, जो जियोग्राफिकल नॉर्थ है वो साउथ पोल है, और जो जियोग्राफिकल साउथ है वो मैग्नेट का क्या है, नॉर्थ पोल है। अब क्वेश्चन ये आता है कि अर्थ में मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज आई कहाँ से, मतलब ये अर्थ मैग्नेट की तरह बिहेव क्यों कर रही है। तो खैर आपको ये बहुत ज्यादा डिटेल में भी जानने की जरूरत नहीं है, इसके बारे में आप टेंथ और ट्वेल्थ क्लास में फिर से पढ़ने वाले हो, वहां पे आप बहुत डिटेल्स में इसको पढ़ोगे, क्योंकि उसके लिए हमको ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज आती कैसे हैं, तो वो अभी आपके स्कोप से बाहर है। तो फिलहाल अर्थ में आपको पता है जो अर्थ का होता है वो कंटिन्यूअसली वहाँ पे आपको पता है मोल्टन मेटल है और मोल्टन मेटल आयंस जो होते हैं वो कंटिन्यूअसली मूव करते रहते हैं। वहाँ पे आप you can say that a kind of electric current is flowing, तो क्योंकि वहाँ पे जो मेटल आयंस हैं वो मूव कर रहे हैं, तो मेटल आयंस, इलेक्ट्रॉन्स, तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी उनमें होंगे, तो कंटिन्यूअसली मूव कर रहे हैं, तो वहां पे क्या होगा, फ्लो ऑफ चार्ज हो रहा है, तो that is rate of flow of charge is called electric current. तो वहां पे एक इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है कंटिन्यूअसली, आप ये कह सकते हो। तो क्योंकि करंट फ्लो हो रहा है तो ध्यान रखिए इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होने की वजह से वहां पे जो अर्थ है एक मैग्नेट की तरह बिहेव करती है, क्योंकि अभी आपको कनेक्शन पता चलेगा इलेक्ट्रिक करंट और Magnetic Field में कि इलेक्ट्रिक करंट से भी आप मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज क्या कर सकते हो, डेवलप कर सकते हो। हाउएवर अभी आपके लिए इस टॉपिक को डिटेल में जानना बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। तो होता क्या है यहाँ पे, अर्थ भी क्या कर रही है, इस वजह से एक मैग्नेट की तरह बिहेव कर रही है। अब फिर से मैं बता देता हूं मैंने क्या कहा अभी कि जो एक्चुअल में जो नॉर्थ पोल है वो अर्थ क्योंकि मैग्नेट की तरह बिहेव कर रही है, उसका क्या है, ये साउथ पोल है। और जो एक्चुअल जो जियोग्राफिकल साउथ है, जिधर हम साउथ बोलते हैं, वो अर्थ के मैग्नेट का क्या है, नॉर्थ पोल है। तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो I hope कि आपको एक चीज समझ में आ गई होगी। और इसी वजह से जो बार मैग्नेट होता है, किसी भी मैग्नेट को आप जब क्या करते हो, सस्पेंड करते हो, किसी मैग्नेट को आप लटका के रख दोगे, ऐसे सस्पेंड करके रख दोगे, तो वो क्या अपने आप नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में क्या होने लगेगा, अलाइन होने लगेगा। तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। Then ये हो गया आपका मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज। अब हम बात करते हैं एविडेंसेस की जो ये शो करते हैं कि अर्थ भी एक मैग्नेट की तरह बिहेव करती है। तो सबसे पहला तो मैंने आपको बताया है कि जो मैग्नेट होता है, अगर किसी मैग्नेट को आप सस्पेंड कर देते हो तो वो ऑटोमेटिकली अपने आप क्या हो जाता है, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अलाइन हो जाता है। और इसी चीज पे बेस्ड होता है आपका मैग्नेटिक कंपास। मैग्नेटिक कंपास में नीडल जो होती है वो हमेशा क्या डायरेक्शन शो करती है, नॉर्थ डायरेक्शन शो करती है। तो मैग्नेट का जो नॉर्थ होता है वो हमेशा नॉर्थ डायरेक्शन शो करता रहता है। तो इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड है वो भी। तो पहली चीज तो आपको ये पता चल गई। अब दूसरी चीज की बात करते हैं। दूसरा पॉइंट क्या है कि आप अगर किसी आयरन पीस को बहुत लंबे टाइम के लिए अर्थ में आप दबा देते हो, सॉइल में दबा देते हो बहुत लंबे टाइम के लिए along the north south direction, तो उसमें क्या हो जाता है, एक मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज ऑटोमेटिकली आ जाते हैं इंड्यूस, क्योंकि उसमें मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज क्या हो जाती है, इंड्यूस हो जाती हैं, तो वो एक परमानेंट मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है। तो ये शो कर रहा है किसका मतलब, देखो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज कब आएंगी, तभी आएंगी जब वो क्या होगा, किसी मैग्नेट के क्लोज आएगा। तो अगर आप मैग्नेट के क्लोज किसी नॉन मैग्नेटिक सब्सटेंस को, या आप कह सकते हो जैसे आयरन बार होता है उसको लेके जाओगे, तो कुछ टाइम के लिए क्या होता है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी शो करता है। जैसे आप हटाते हो तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज खत्म हो जाती हैं। लेकिन अगर आप बहुत लंबे टाइम तक उसको मैग्नेट के कॉन्टेक्ट में रखोगे तो उसमें भी क्या हो जाएगी, आयरन बार में भी क्या आ जाएगी, परमानेंट मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज आ जाएंगी। तो यही चीज होता है, अगर आप अगर अर्थ में किसी चीज को दबा देते हो तो उसमें भी किसी मींस आयरन बार को अगर आप दबा देते हो along the north south direction, तो उसमें भी क्या हो जाता है, नॉर्थ और साउथ पोल डेवलप हो जाते हैं, मतलब मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज आ जाती हैं। तो ये तो तभी हो सकता है जब क्या हो, वो किसी मैग्नेट के कॉन्टेक्ट में हो, और अर्थ इसका मतलब क्या है, खुद ही एक मैग्नेट है। तीसरी चीज, एग्जिस्टेंस ऑफ Neutral Points. तो जब भी आप मैग्नेट को रखोगे अर्थ में कहीं पे भी, तो आप देखोगे कि Neutral Points होते हैं कुछ। Neutral Points का मतलब होता है एक ऐसा पॉइंट मिलेगा जहां पे आपको उस मैग्नेट का इन्फ्लुएंस बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, उस मैग्नेट का असर बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। उस पॉइंट को हम कहते हैं न्यूट्रल पॉइंट। तो Neutral Points तभी हो सकते हैं जब इस पर्टिकुलर मैग्नेट के इफेक्ट को कोई दूसरा मैग्नेट क्या कर रहा हो, कैंसिल कर रहा हो, अपोज कर रहा हो, ताकि इसका इफेक्ट, क्योंकि दूसरा मैग्नेट कैंसिल कर दे रहा है, इसलिए उस पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या हो जाएगा, Magnetic Field क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो मैग्नेट का इफेक्ट बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। तो Neutral Points की एग्जिस्टेंस भी ये चीज शो करती है कि अर्थ क्या है, एक मैग्नेट की तरह बिहेव कर रही है। और एक और मैं चीज बता देता हूं, that is the depression of magnetic needle. जो मैग्नेटिक नीडल होती है, आपने देखा होगा मैग्नेटिक कंपास, तो होता क्या है, मान लेते हैं आपकी अर्थ है, राइट, ये इधर क्या है, नॉर्थ पोल है इसका, ये इधर साउथ पोल है, एक तरफ नॉर्थ और एक तरफ साउथ है। तो होता क्या है कि जैसे जैसे आप नॉर्थ पोल के नजदीक जाते हो तो ये क्या होगा, क्योंकि नॉर्थ पोल तो अर्थ के अंदर होगा ऑब्वियसली, जैसे जैसे जब आप इक्वेटर पे तो बिल्कुल पैरेलल रहेगा अर्थ के सरफेस पे, मतलब ये इक्वेटर है, मान लेते हैं यहाँ पे आपके पास ये इक्वेटर है और इधर आपका नॉर्थ पोल हो गया अर्थ का और इधर आपका ज्योग्राफिक साउथ हो गया। जैसे ही आप नॉर्थ पे जाओगे तो नॉर्थ पे क्या होता है, ये मैग्नेटिक नीडल नीचे की तरफ झुकने लगती है और बिल्कुल नीचे की तरफ झुक जाती है, और वहीं आप अगर साउथ की तरफ जाते हो तो साउथ की तरफ ये बिल्कुल ऊपर उठ जाती है। तो जो मैग्नेटिक डिप्रेशन होता है अलग अलग पॉइंट पे अलग अलग होता है, इसका मतलब अर्थ अगेन एक मैग्नेट की तरह बिहेव कर रही है। तो I hope कि आपको ये पॉइंट समझ में आ गए होंगे कि अर्थ क्या एक मैग्नेट की तरह बिहेव कर रही है। अब बात करते हैं हम अर्थ के Magnetic Field की कि अर्थ का Magnetic Field किस तरीके से वर्क करता है। तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि जो ज्योग्राफिक साउथ होता है वो अर्थ का मैग्नेट का नॉर्थ पोल होता है और जो ज्योग्राफिक नॉर्थ होता है वो मैग्नेट का साउथ पोल होता है। तो अर्थ की जो Magnetic Field लाइंस होंगी वो कहां से कहां को जाएंगी, साउथ टू नॉर्थ। अब आप इसमें कंफ्यूज मत होइए कि अर्थ Magnetic Field जो है अर्थ का वो साउथ टू नॉर्थ क्यों जा रही है। तो ये यूनिफॉर्म Magnetic Field लाइंस होती हैं क्योंकि हम बहुत दूर हैं, तो ये कहां से कहां जाती हैं, साउथ टू नॉर्थ। अब आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि ये Magnetic Field लाइन साउथ से नॉर्थ की तरफ क्यों जा रही है। तो मैंने क्या बताया, जो ज्योग्राफिक नॉर्थ होता है मतलब वो ज्योग्राफी के हिसाब से उसको तो हम नॉर्थ कहते हैं, लेकिन अगर मैग्नेट का देखा जाए, मैग्नेट के हिसाब से देखा जाए तो मैग्नेट का क्या है वो, वो साउथ पोल है ना कि नॉर्थ पोल। तो इसीलिए जो ज्योग्राफिक नॉर्थ होता है वो मैग्नेट का साउथ पोल है और जो ज्योग्राफिक साउथ होता है मैग्नेट का नॉर्थ पोल है। तो एक्चुअल में जा तो जो Magnetic Field लाइंस नहीं है वो नॉर्थ टू साउथ ही जा रही हैं, लेकिन जिसको हम मैग्नेटिक नॉर्थ कहते हैं वो ज्योग्राफिक साउथ है, और जिसको हम ज्योग्राफिक साउथ कहते हैं वो मैग्नेटिक नॉर्थ है। तो इसीलिए south to north magnetic field lines की डायरेक्शन होगी। ये जो साउथ टू नॉर्थ है, ये मैं बात कर रहा हूं geographic south to north, geographic south से ज्योग्राफिक नॉर्थ की तरफ ये Magnetic Field लाइंस ट्रेवल करेंगी। अब हम बात करते हैं Neutral Points की कि Neutral Points फॉर्म कैसे होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन। यहाँ पे दो केसेस हम बनाते हैं, मान लेते हैं नॉर्थ है और ये साउथ है, ये ज्योग्राफिक नॉर्थ और साउथ है, ध्यान रखिए। और जो अर्थ का Magnetic Field है, अर्थ के हिसाब से, अर्थ के लिए ये क्या है, ये नॉर्थ क्या है, ये ज्योग्राफिक नॉर्थ है, ये साउथ क्या है, ज्योग्राफिक साउथ है। लेकिन अगर हम मैग्नेटिक की बात करें तो मैग्नेटिक क्या है, ये मैग्नेटिक साउथ है, ध्यान रखना। ज्योग्राफिक नॉर्थ क्या होता है, मैग्नेटिक साउथ होता है, तो ये, और ज्योग्राफिक साउथ जो होता है वो मैग्नेटिक नॉर्थ होता है, तो इसमें आप कंफ्यूज मत होइए। तो अगर अर्थ के Magnetic Field लाइंस की बात करूं मैं, तो अर्थ के Magnetic Field लाइंस कहां से कहां जाएंगी, इधर से इधर को, तो इसमें आप कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइए। तो अब हम दो केसेस देख लेते हैं। एक वो केस जिसमें जो मैग्नेट है, मैग्नेट को आपने नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अलाइन किया है सच that north pole उसका ज्योग्राफिक नॉर्थ की तरफ है और साउथ पोल उसका ज्योग्राफिक साउथ की तरफ है। अब आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि Magnetic Field लाइंस किस तरीके से जाती हैं, north pole to south pole, तो नॉर्थ से साउथ पोल की तरफ Magnetic Field लाइंस जाती हैं। इस तरीके से आपकी magnetic field lines north pole से साउथ पोल की तरफ जाएंगी। उसी तरीके से इधर भी सेम वही केस बनेगा, magnetic field lines north pole से साउथ पोल की तरफ जाएंगी। अब यहाँ पे Magnetic Field लाइंस गई नॉर्थ से साउथ की तरफ, ये गई Magnetic Field लाइंस नॉर्थ से साउथ की तरफ, राइट। तो ये तो किसकी Magnetic Field लाइंस है, ये है इस मैग्नेट की, इस बार मैग्नेट की। लेकिन आपने इसको कहां पे रखा हुआ, आपने इसको रखा है अर्थ पे, अर्थ सरफेस पे आपने इसको रखा हुआ है। अब अगर हमने इसको अर्थ सरफेस पे रखा हुआ है, इसको थोड़ा क्लोज बनाते हैं क्योंकि जगह नहीं है यहाँ पे इतनी, तो अगर आपने इसको अर्थ सरफेस पे बनाया हुआ है, अर्थ, अर्थ सरफेस पे रखा हुआ है, तो अर्थ का भी क्या है, Magnetic Field होगा अपना। तो अर्थ का Magnetic Field की जो डायरेक्शन होगी, आपको पता है अर्थ के Magnetic Field की डायरेक्शन किधर को होगी, अपोजिट डायरेक्शन में। अर्थ का Magnetic Field किधर को होगा, इधर को होगा। तो अर्थ का जो मैग्नेट, तो आपको मैंने बताया इधर अर्थ का क्या है, नॉर्थ है, तो नॉर्थ से जो Magnetic Field लाइंस आ रही होंगी वो कुछ इस तरीके से आ रही होंगी, ये मैग्नेटिक साउथ की तरफ, और नॉर्थ से जो निकल रही हो तो इस तरफ बाहर की तरफ निकल जाएंगी। लेकिन जो उस तरफ जा रही होंगी वो किस तरीके से बन जाएंगी, इस तरीके से, इस तरीके से आपकी Magnetic Field लाइंस जाएंगी। तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर पॉइंट पे यहाँ पे आपको एक ऐसी जगह मिलेगी जहां पे आपको Neutral Points मिलेंगे, क्योंकि इस बीच में, क्योंकि देखिए ये लाइंस किधर से किधर को जा रही है, मैंने अभी बताया था आपको, ये नॉर्थ टू साउथ, तो अर्थ की जो Magnetic Field लाइंस जाएंगी वो तो इधर को जाएंगी, और जो इस पर्टिकुलर मैग्नेट की Magnetic Field लाइंस हैं वो इधर को आ रही हैं। तो यहाँ पे पर्टिकुलर बीच में आपको एक ऐसी जगह मिलेगी जहां पे Magnetic Field लाइंस आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। तो ये हो गया आपके Neutral Points, तो यहाँ पे आपको मिलेंगे Neutral Points. लेकिन यहीं पे आपने अगर उल्टा कर दिया, आपने इस मैग्नेट को इस तरीके से लगाया हुआ है, किस तरीके से, अपोजिट डायरेक्शन में लाइन करके आपने लगाया है। तो ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ और ये हो गया नॉर्थ। अब देखिए इसकी जो डायरेक्शन होगी वही अर्थ के Magnetic Field की डायरेक्शन भी होगी। तो देखिए Magnetic Field लाइन डायरेक्शन इधर को हो जाएगी, इसकी इधर को हो जाएगी, राइट। इसकी Magnetic Field की डायरेक्शन इधर को होगी, इसकी Magnetic Field की डायरेक्शन नॉर्थ टू साउथ। तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी, नॉर्थ टू साउथ। अब जो अर्थ का Magnetic Field है, तो Magnetic Field अर्थ का जो होगा उसकी डायरेक्शन भी इधर को ही होगी, उसकी डायरेक्शन भी इधर को ही होगी, नॉर्थ टू साउथ। अर्थ का जो Magnetic Field होगा उसकी डायरेक्शन भी इधर को ही होगी। तो इधर तो देखो, इधर तो सारी Magnetic Field लाइंस दिखेंगे आपको इधर से इधर जाती हुई। यहाँ पे क्या हो रहा था, कुछ फील्ड लाइंस इधर से इधर को जा रही थी, कुछ इधर से इधर को आ रही थी, तो बीच में क्या करेंगे, एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो बीच में आपको न्यूट्रल पॉइंट मिलेगा। यहाँ पे इधर इस डायरेक्शन में तो कैंसिल करने का सवाल ही नहीं था, कैंसिल किधर को होगी, यहाँ पे देखिए जब ये Magnetic Field लाइंस आपको दिख रहे हैं ना, इस तरफ आ रही हैं, राइट, सॉरी, जब ये Magnetic Field लाइंस यहाँ से इस तरफ जा रही हैं, लेकिन ये तो उधर को जा रही हैं और यहाँ से बाहर को निकल रही हैं, तो यहाँ पे कहीं आपको न्यूट्रल पॉइंट मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से Magnetic Field लाइंस इधर को आ रही हैं और यहाँ से उधर को जा रही हैं, तो दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को कैंसिल करेंगे। तो यहाँ पे और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, Magnetic Field लाइंस साउथ में अंदर की तरफ जा रही हैं और जो अर्थ का Magnetic Field लाइन्स जो है, अर्थ की Magnetic Field लाइन्स आगे की तरफ चली जा रही है और ये इधर को आ रही है, तो एक दूसरे को कैंसिल करेंगे, तो यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, Neutral Points मिल जाएंगे। तो ये क्या हो गया, आपके Neutral Points हो गए, ये आपके Neutral Points हो गए। तो I hope कि ये समझ में आ गया होगा आपको कि ये आपके Neutral Points किस तरीके से फॉर्म होते हैं। अब हम बात करते हैं Electromagnet की कि इलेक्ट्रोमैग्नेट्स होते क्या हैं और ये हम कैसे बना सकते हैं। तो जनरली Electromagnet मैन मेड मैग्नेट्स होते हैं। तो यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बनते कैसे हैं, इनको बनाना बहुत सिंपल होता है। जस्ट हमारे पास क्या होता है, ये दो तरीके के इलेक्ट्रोमैग्नेट्स होते हैं। पहला होता है हमारे पास बार मैग्नेट, ऑब्वियसली बार, और दूसरा होता है हमारे पास हॉर्स शू मैग्नेट। मैंने बोला यू शेप का जो मैग्नेट होता है। तो एक होता है बार मैग्नेट और दूसरा होता है हॉर्स शू मैग्नेट। तो यहाँ पे क्या होता है, हमारे पास एक कोर होता है, एक आयरन बार होता है जिसको हम कोर कहते हैं, और इस पे हम कॉइलिंग कर देते हैं किसी कंडक्टर की। जनरली हम कॉपर वायर की कॉइलिंग इस पे कर देते हैं। तो कॉपर वायर को हम क्या कर देते हैं, इस पे कॉइल कर देते हैं। अब इस कॉइल को, ये इंसुलेटेड कॉइल होती है, ध्यान रखिए, ये जो कॉइल होती है this is insulated coil, और इस कॉइल को जो है हम कनेक्ट कर देते हैं किसी बैटरी से, राइट। ये कॉइल जो होती है किसी बैटरी से कनेक्टेड होती है, और बीच में हम दे देते हैं एक रियोस्टेट, रियोस्टेट जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हो, जो करंट है इसमें रेगुलेट कर सकते हो, करंट को कम या ज्यादा आप कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। तो ये हो गया आपका रियोस्टेट। Then एक की भी दे देते हैं ताकि आप इसको ऑन या ऑफ कर सकते हो। ये की हो गई, ये आपकी बैटरी हो गई, राइट। और ये हो गया आपका कौन सा बार मैग्नेट। कैसा bar magnet? This is electromagnet. ये जो बार मैग्नेट है दिस इज एन Electromagnet. तो होता क्या है, जैसे ही आप इस की को ऑन करते हो इसमें करंट फ्लो होता है और ये जो बार, बार होता है ये किसकी तरह बिहेव करने लगता है, एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है। वहीं पे दूसरा हॉर्सशू मैग्नेट, हॉर्सशू मैग्नेट भी ऐसे ही होता है। हॉर्सशू मैग्नेट में बस शेप उसका क्या होता है, इस तरीके से होता है, उसका शेप यू शेप होता है, इसलिए उसको हम क्या कहते हैं, जैसा हॉर्सशू होता है ना उसी तरीके से इसका शेप होता है, यू शेप इसका होता है। इसमें हम कॉइलिंग कर देते हैं, इस तरीके से आप कॉइलिंग कर देते हो, इस तरीके से आप कॉइल कर देते हो। ध्यान रखिए ये कॉइलिंग जो होती है ये इंसुलेटेड कॉइलिंग होती है। देन इस तरीके से इस तरफ भी आप कॉइलिंग कर दोगे, इस तरफ इस तरीके से आप कॉइलिंग कर दोगे इसकी, तो ये क्या हो गया आपका हॉर्सशू मैग्नेट हो गया। तो आई होप कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। और यहाँ पे सेम रहेगा कनेक्शन, यहाँ पे आपकी बैटरी हो गई, देन आगे आपका क्या रहेगा, एक रियोस्टेट रहेगा, देन की, यहाँ पे हो गई आपकी की, और ये कनेक्शन आपका जो कॉइल होगी, कॉइल से आपका कनेक्शन होगा। तो आई होप कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि ये मैग्नेट जो होते हैं किस तरीके से बिहेव करते हैं। अब आपको क्या चीज ध्यान रखनी है इन इलेक्ट्रोमैग्नेट्स में, तो सबसे पहले बात आती है Electromagnet और परमानेंट मैग्नेट का जो डिफरेंस है, इनमें क्या होता है। देखिए Electromagnet क्या होता है, Electromagnet तभी फॉर्म होता है, तभी वो मैग्नेट की तरह बिहेव करता है जब उसमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है। ये जो Electromagnet होता है इसमें आप इसको डीमैग्नेटाइज भी कर सकते हो, करंट अगर फ्लो होना बंद हो जाएगा तो ये डीमैग्नेटाइज हो जाएगा, मतलब इसमें कोई मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज उस केस में नहीं रहेंगी। लेकिन अगर करंट इसमें फ्लो हो रहा है तो उसमें मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज अपने आप आ जाएंगी। दूसरी चीज, जो परमानेंट मैग्नेट होता है उसमें हमेशा के लिए मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज होती हैं, उसको आपको करंट फ्लो करने की जरूरत नहीं होती है, उसमें ऑलरेडी क्या होता है, Magnetism होता है, उसमें परमानेंट Magnetism होता है। जबकि इसमें केवल क्या होता है, तभी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज आती हैं, Magnetism तभी आता है जब आप करंट फ्लो करते हो। दूसरी चीज जो होती है, जो Advantages होते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के ओवर जो परमानेंट मैग्नेट है, तो परमानेंट मैग्नेट से बेटर क्यों होता है Electromagnet? पहली चीज, electromagnets are very strong magnet. Permanent magnets जो होते हैं वो इतने स्ट्रांग नहीं होते हैं जितने ये इलेक्ट्रोमैग्नेट्स होते हैं। तो आप इलेक्ट्रोमैग्नेट्स की स्ट्रेंथ को कम या ज्यादा कर सकते हो by regulating the current and number of coils. जितने ज्यादा कॉइल्स होंगे, टर्न्स जितने ज्यादा होंगे इस कॉइल्स में, उतने ज्यादा क्या होगा, उसका Magnetic Field होगा, उतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेट होगा। और जितना ज्यादा आप करंट फ्लो कर रहे हो उतना स्ट्रॉन्ग मैग्नेट होगा। तो आप उसके मैग्नेटिक स्ट्रेंथ को कम या ज्यादा कर सकते हो, किसकी, Electromagnet की। लेकिन परमानेंट मैग्नेट में आप कुछ नहीं कर सकते हो। Electromagnet में आप अगर करंट की डायरेक्शन को चेंज कर दोगे तो उसके पोल्स भी चेंज हो जाएगा, नॉर्थ का साउथ बन जाएगा, साउथ का नॉर्थ बन जाएगा। मान लेते हैं अगर इधर अभी नॉर्थ है और इधर साउथ है, अगर आपने पोल्स चेंज कर दिए, पॉजिटिव टर्मिनल को इस तरफ लगा दिया और नेगेटिव को इस तरफ लगा दिया, तो क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज क्या हो जाएंगी, इधर क्या बन जाएगा, नॉर्थ बन जाएगा और दूसरी तरफ साउथ बन जाएगा। तो इसके पोल्स भी रिवर्स हो सकते हैं। अगेन परमानेंट मैग्नेट में ऐसा कुछ नहीं हो सकता है। और तीसरी चीज मैंने जो अभी आपको बताई थी, that is the रेगुलेशन, जो आप इसको डीमैग्नेटाइज कर सकते हो जब चाहो, जैसे ही आपने स्विच ऑफ किया ये डीमैग्नेटाइज हो जाएगा, इसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज खत्म हो जाएंगी। आप ऐसा परमानेंट मैग्नेट पे कुछ नहीं कर सकते हो। तो I hope कि आपको ये Advantages समझ में आ गए होंगे, Advantages ऑफ Electromagnet ओवर जो आपका परमानेंट मैग्नेट होता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि यूजेस कहाँ होते हैं इस पर्टिकुलर मैग्नेट के। तो next topic is uses of Electromagnet. तो सबसे पहले तो आपके पास आता है कि यूजेस जो होते हैं इसके, क्योंकि आपको पता है ये आयरन वगैरह जो होते हैं, मटेरियल जो होते हैं, कुछ मेटल्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। तो जो लोडिंग अनलोडिंग में आप इसको यूज कर सकते हो Electromagnet को, कि किसी चीज को अगर आपने Electromagnet यूज किया, जो आयरन के जो सब्सटेंसेस हैं उनको लोड किया, फिर उठा के क्रेन की हेल्प से दूसरी जगह पे अनलोड कर दिया, क्योंकि आप अगेन इसको डीमैग्नेटाइज कर सकते हो, डीमैग्नेटाइज करके आपने अनलोड कर दिया, फिर दूसरी जगह से आप इस तरीके से लिफ्ट कर सकते हो। तो पहली चीज अनलोडिंग या लोडिंग में आप इसको यूज कर सकते हो। दूसरी चीज, कोई जो स्क्रैप होता है, जो आपका वेस्ट मटेरियल होता है, उससे, क्योंकि मेटल्स काफी यूजफुल होते हैं, तो उससे आयरन जैसे सब्सटेंसेस को सेपरेट करने के लिए आप Electromagnet का हेल्प ले सकते हो। और क्या यूजेस हो सकते हैं इसके, वुंड्स जो होते हैं, कभी आपको चोट लगती है जैसे, और कोई जो मेटल्स के पीसेस होते हैं जैसे आयरन वगैरह के पीस चले गए आपके वुंड्स में या आईज में चले गए, तो आप Electromagnet की हेल्प से उन पीसेस को बाहर निकाल सकते हो, क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स होते हैं, तो वो हेल्प कर सकते हैं इस काम में। तो इतने सारे इसके यूजेस होते हैं। तो I hope कि आपको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं, आपके कोई भी डाउट्स हैं, तो आप मुझे कमेंट्स में क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। इसके साथ साथ मैंने टेलीग्राम पे सारे रिवीजन नोट्स अपलोड कर लिए हैं, तो आप चाहें तो रिवीजन नोट्स की पीडीएफ टेलीग्राम से ले सकते हैं। इस लेक्चर में इतना ही। Thank you very much.
अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें।